दोस्तों, अगर आप टैली सॉफ्टवेयर में किसी ऐसे बिजनेस की अकाउंटिंग मेंटेन करते हो जहां उस बिजनेस में जो प्रोडक्ट होते हैं उन प्रोडक्ट की आपको मैन्युफैक्चरिंग डेट, एक्सपायरी डेट या उसके बैच वाइज डिटेल को मेंशन करना ज़रूरी होता है। जैसा कि कोई मेडिकल फार्मा एजेंसी होगी या फिर कोई पेस्टिसाइड या फर्टिलाइज़र की कोई कंपनी होगी या ऐसे कोई और भी फूड प्रोडक्ट की कोई कंपनी हो सकती है जहां पर मैन्युफैक्चरिंग डेट, एक्सपायरी डेट है जो मेंशन करना ज़रूरी हो जाता है। तो दोस्तों, ऐसे में हमारी कंपनी में बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जिसकी हमें एक्सपायरी डेट याद रखना बहुत ही मुश्किल काम होता है और हमें और कई बार हमें ऐसा भी होता है भी हमें बाद में पता चलता है भी ये जो प्रोडक्ट है ये हमारा एक्सपायर हो चुका है, जिसकी वजह से हमारी कंपनी को काफ़ी बड़ा नुकसान भी होता है। तो दोस्तों, हमें हमारी कंपनी को इसी टाइप के कोई नुकसान से बचाने के लिए आज हम टैली सॉफ्टवेयर में सीखने वाले भी हमें कैसे पता चलेगा भी कौन सा प्रोडक्ट हमारा एक्सपायर हो चुका है और कौन सा प्रोडक्ट अभी इस मंथ में या इस वीक में एक्सपायर होने वाला है, ताकि हम हमारी कंपनी को नुकसान से बचा सकें। तो दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल रहने वाली है। अगर आप टैली सॉफ्टवेयर के यूजर हो, अपना टैली सॉफ्टवेयर में नॉलेज और ज़्यादा इंक्रीज करना चाहते हो तो आज की वीडियो को एंड तक कंप्लीट जरूर देखना। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने कोई ऐसे कोई टीडीएल फाइल का यूज़ नहीं किया है, केवल हमने जो बाय डिफॉल्ट टैली सॉफ्टवेयर के साथ में जो ऑप्शन आते हैं उसी ऑप्शन को हम सर्च करेंगे। दोस्तों, वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है, चैनल पर पहली बार आए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना, क्योंकि हम इस चैनल पर इसी तरीके की वीडियो अपलोड करते रहते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और आप सभी दोस्तों का SMART Accounting RSNR के यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों, मैंने इस कंपनी में कुछ एंट्रियां ऑलरेडी करके रखी हुई है। सबसे पहले हम एंट्रियों को देखते हैं और उनके एक्सपायरी डेट जो हमने स्टॉक आइटम में दी हुई है उनको भी देखते हैं। तो सारी स्टॉक डिटेल को देखने के लिए हम डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स पर आएंगे, डे बुक पर भी आएंगे और F2 के साथ हम सारी डिटेल ओपन कर लेंगे। तो हमने इस परचेज के दोस्तों, इसमें हमारे पास तीन स्टॉक आइटम है। सबसे पहले हम आइटम को देख लेते हैं एक बार। हम स्टॉक समरी पर जाएंगे तो आपको यहाँ पर आइटम ए, बी और सी तीन टाइप की आइटम शो हो रही है और इनके यहाँ पर अभी क्लोजिंग बैलेंस शो हो रहा है। तो सबसे पहले हम इनकी एक्सपायरी डेट और मैन्युफैक्चरिंग डेट और बैच वाइज डिटेल को देखते हैं। तो हम डे बुक पर जाएंगे और जैसा कि हमारा फर्स्ट इनवॉइस परचेज का है आइटम वन हम ए हमने परचेज करी है इसमें। तो इसमें आप देख रहे हो इसका हमने बैच यूज किया है ए स्टॉक आइटम का ए वन। इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट है फरवरी 2021 की और एक्सपायरी डेट है 2 अप्रैल 2021 को। और इसी तरीके से हमने जो आइटम बी परचेज करी है इसका हमने बैच का नाम दिए बी वन। इस प्रोडक्ट की जो मैन्युफैक्चरिंग डेट है वो जनवरी 2021 की है और एक्सपायरी डेट 1 मई 2021 की है। और इसी तरीके से ये आइटम सी हमने परचेज करी है और इसका बैच हमने दिया है सी वन। मैन्युफैक्चरिंग डेट है दिसंबर 2020 की और एक्सपायरी डेट है 1 जून 2021 की। तो यानी कि कुछ प्रोडक्ट मई में एक्सपायर होंगे, कोई अप्रैल में और कोई जून में है। तो हमें कैसे पता चलेगा भी कौन सा प्रोडक्ट अब एक्सपायर हो चुका है और कौन सा अब नियर बाई होने वाला है। तो दोस्तों ये डिटेल देखने के लिए हम सबसे पहले डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स पर जाएंगे। उसके बाद आपको स्टेटमेंट ऑफ इन्वेंट्री ये ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा Tally Prime सॉफ्टवेयर में। इस पर हम इंटर प्रेस करेंगे और उस पर इंटर प्रेस करने के बाद हमें जाना है यहाँ पर एजिंग एनालिसिस पर। इस पर हम इंटर प्रेस करेंगे और आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखेगा भी लिस्ट ऑफ स्टॉक ग्रुप। आपके पास ग्रुप आपने कोई क्रिएट नहीं किया तो आप सिंपल इस प्राइमरी पर इंटर प्रेस करेंगे तो हमारे पास वो सारी स्टॉक आइटम शो हो जाएगी। अभी आप देख रहे हो यहाँ पे stock item A, stock item B और सी। अब हमें दोस्तों यहाँ पर डिटेल जो देखनी है, अभी आप जो प्रेजेंट टाइम में जो डेट आप खुली है, जितनी तारीख आप डेट देख रहे हो वो यहाँ से पता चलेगा अभी एज एट 2 अप्रैल 2021, यानी कि अभी तक आप 2 अप्रैल 2021 तक का रिकॉर्ड चेक कर रहे हो। और अब यहाँ पर हम पीरियड इसको चेंज कर देते हैं, एल्ट एफ वन के साथ 1 अप्रैल से लेके 31 मई तक मैं कर देता हूँ। तो आप देखो मैंने यहाँ पे पीरियड एज एट इकतीस मई की ये जो रिकॉर्ड समरी हमें दिखा रहा है 31 मई तक की दिखा रहा है। और हम पूरे डिटेल देखने के लिए यहाँ पर एल्ट के साथ एफ वन प्रेस करेंगे तो आप देख रहे हो अभी हमें यहाँ पर इनकी स्टॉक आइटम, इनकी एक्सपायरी डेट हमें यहाँ पर शो हो रही है। जो आइटम ए है उसकी एक्सपायरी डेट 2 अप्रैल 2021 है, आइटम बी की 1 मई 2021 है और आइटम सी की 1 जून 2021 है। तो दोस्तों अगर हम देखा जाए तो ये ऊपर वाले जो दोनों प्रोडक्ट है ए और बी, ये 31 मई तक के अगर रिकॉर्ड हम देख रहे हैं तो ये प्रोडक्ट हमारे एक्सपायर हो चुके हैं, और जबकि ये जो प्रोडक्ट है ये 1 जून को एक्सपायर होने वाला है। तो अगर हमें केवल एक्सपायरी डेट देखनी है भी कौन कौन से प्रोडक्ट हमारे एक्सपायर हो चुके हैं, तो इसकी डिटेल देखने के लिए आपको यहाँ से F9 का बटन प्रेस करना पड़ेगा या फिर आप यहाँ से एजिंग स्टाइल को भी यूज कर सकते हो। ये ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा एजिंग स्टाइल का, इस पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा बाई एक्सपायरी डेट। काफ़ी ऑप्शन मिलेंगे आपको। आपको परचेज डेट देखनी है, एक्सपायरी डेट के साथ देखना है, या फिर मैन्युफैक्चरिंग डेट देखनी है, या फिर टू बी एक्सपायर्ड जो एक्सपायर्ड हो चुकी है उसको डिटेल देखना है। तो हमें अभी जो एक्सपायर हो चुके हैं उसकी डिटेल देखनी है, तो इसके लिए हम बाई एक्सपायरी डेट पर क्लिक करेंगे और उसके बाद में हम यहाँ पर डिटेल चेक करेंगे शो ओनली एक्सपायर्ड बैच, यानी कि जो एक्सपायर हो चुके हैं उसी को शो करना है। तो हम इसको यस करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे। तो यहाँ पर अभी आप देख रहे हो जो आइटम सी थी हमारी, अब वो यहाँ से हट गई है। केवल आपको वही प्रोडक्ट दिखेंगे भी एक्सपायर्ड, यानी कि जो एक्सपायर हो चुके हैं आपके 2 अप्रैल 21 को और 1 मई 2021 को। तो अब ये जो डिटेल है अब आपकी दोनों आइटम एक्सपायर हो चुकी है।
तो इस तरीके से हमें इन दो प्रोडक्ट को यहाँ से निकालना पड़ेगा क्योंकि ये दो आइटम एक्सपायर हो चुकी है। और ये जो डिटेल हम देख रहे हैं ये 31 मई तक ही देख रहे हैं, यानी कि हम यही मान के चल रहे हैं आज हमारी डेट है जो 31 मई 2021 है और आज की डेट तक कितने प्रोडक्ट एक्सपायर हो चुके हैं। अगर हमें आगे का देखना हो दोस्तों भी डिटेल है जो अभी और कौन से प्रोडक्ट हमारे पास हैं, सभी डिटेल को देखने के लिए हम वापस एजिंग स्टाइल पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर शो एक्सपायर्ड बैच इसको नो कर देंगे। तो अगर आप यहाँ पर दोस्तों एक डिटेल आप दोगे, अब मान लीजिए जैसे आपको 31 मई है, अब जून मंथ स्टार्ट होने वाला है, तो अब जून मंथ के आपके पास कौन कौन से प्रोडक्ट एक्सपायर होंगे, तो यहाँ से आप जून मंथ तक की डेट दे सकते हो। जैसा अब मेरे मैं यहाँ पे एल टैप टू करता हूँ, अब यहाँ पर मेरे पास जैसे एजुकेशनल मोड है तो मैं यहाँ पे 1 जुलाई कर देता हूँ। तो अब मेरे पास 1 जुलाई है, तो अब 1 जुलाई या 1 जुलाई तक आपके जो एक्सपायर होने वाले हैं उसकी डिटेल भी आपको सामने यहाँ पर शो हो जाएगी। यानी कि अब जैसे कि जून है तो ये जो प्रोडक्ट है ये जून में एक्सपायर हो जाएगा। अगर आप इसको 1 जुलाई तक देख रहे हो और यहाँ तक एक्सपायर्ड अगर आप देखोगे तो F9 अगर आप यूज़ करोगे यहाँ से और एक्सपायर डेट को आप यस करोगे तो आप देख रहे हो तीनों प्रोडक्ट आपको देखेंगे, क्योंकि 1 जुलाई तक रिकॉर्ड देख रहे हैं तो 1 जून वाला प्रोडक्ट भी एक्सपायर हो चुका है। तो दोस्तों इस तरीके से हम बिना टीडीएल फाइल के भी ये यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों अब ये जो इस फाइल का जो एड ऑन है, जो टीडीएल फाइल है वो फ्री में अवेलेबल नहीं है। अगर आप उस प्रोडक्ट को यूज़ करते हो टीडीएल फाइल को, तो आपको वार्निंग डेट भी उसमें सेट कर सकते हैं। जैसा कि अगर आपको कोई प्रोडक्ट एक्सपायर होने वाला है तो उससे पहले आपको 5 दिन पहले वार्निंग मिल जाए, या आप एक हफ्ते के लिए वार्निंग सेट कर सकते हो, 2 दिन की वार्निंग सेट कर सकते हो। तो आपको आपके डैशबोर्ड पर 2 या 3 दिन जैसे भी आप सेट करोगे तो उसकी वार्निंग जैसे ही आप टैली सॉफ्टवेयर को ओपन करोगे तो आपके सामने वार्निंग होएगी भी ये जो प्रोडक्ट है आपका नेक्स्ट 2 दिन में 3 दिन में एक्सपायर होने वाला है। तो दोस्तों वो जो टीडीएल है वो एड ऑन जो फाइल्स है अभी टैली शॉप के ऊपर फ्री में अवेलेबल नहीं है, उसके लिए आपको चार्जेबल देने पड़ेंगे। अगर उसको यूज़ करते हो तो उसके अंदर आपको थोड़े से और ज़्यादा एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल जाता है। लेकिन हमने ये जो फीचर यूज़ किया है ये बिल्कुल किसी बिना टीडीएल फाइल के हमने यूज़ किया है, इसमें किसी भी टीडीएल का हमने यूज़ किया और ये जो ऑप्शन आ रहा है ये by default Tally Prime software के साथ में आता है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपना एक बार थोड़ा सा आइडिया आपको लग जाता है भी कौन सा प्रोडक्ट एक्सपायर होने वाला है और कौन सा प्रोडक्ट है जो एक्सपायर हो चुका है। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो, नॉलेजेबल लगी हो, वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर देना। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो प्लीज़ अभी कर लेना, क्योंकि हम आगे भी आपके लिए इसी तरीके की वीडियो अपलोड करते रहेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।